हम सब इस अइतिहासिक भवन से बिदा ले रहे हैं आज आदे के पहले ये सदन इंपिरियल डेजिस्लेटिव काउंसिल का स्थान हुआ करता था आज हदे के बाद ये संसद भवन के रुप में उसको पहचान मिली है ये सही है इस इबारत के निर्मा करने का निर्णा है विदेशी सासकों का था लेकिन ये बात हम न कभी भूल सकते हैं और हम गर्व से कह सकते हैं इस भवन के निर्मान में पसीना मेरे देशवाच्चों का लगा था परिश्रम मेरे देशवाच्चों का लगा था और पैसे भी मेरे देश के लोगों इस 75 वर्ष की हमारी यात्रा ने अनेक लोक्तांत्रिक परंपराओं और प्रक्रियाओं का उत्तम से उत्तब स्रजन किया है और इस सदन में रहे हुए सब ने उसमें सक्रियता से योगदान भी दिया है और साक्षी भाव से उसको देखा भी हम भले नए भवन में जाएंगे लेकिन पुराना भवन भी ये भवन भी आने वाली पीडियों को हमेशा हमेशा प्रेरणाद देता रहे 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 ये भारत के लोक्तंत्र की स्वर्णिम यात्रा का एक महत्वकुन अध्या है जो सारी दुनिया को भारत की रगों में लोक्तंत्र का सामर्थ कैसे है इसका परिचित कराने का काम इस इमारत से होता रहे रहे अध्यने दिख जी अमर्थ काल की प्रथम प्रभा का प्रकाश राष्ट में एक नया विश्वास नया आत्मविश्वास नया उमंग नये सपने नये संकल्प और राष्ट का नया शामर्थ उससे भर रहा है चारों तरप आज भारत वासियों की उपलब्दी की चर्चा हो रहे है और गवरों के साथ हो रहे है यह हमारे 75 साल के संसद्य इतिहास का एक सामुहिक प्रयास का परियाम है जिसके कारण बिश्व में आज वो गुंज सुनाई दे रही है आदरे देख जी चंद्रयान तीन की सफलता न सिर्फ पुरा भारत पूरा बेश अभिभूत है और इसमें भारत के सामुर्थ का एक नया रूप जो आदुनित्ता से जुड़ा है जो विज्ञान से जुड़ा है जो टेकनोलोजी से जुड़ा है जो हमारे वैज्ञानिकों के सामर्थ से जुड़ा है जो 140 करोर देश वाचों के संकल्प की शक्ति से जुड़ा हुआ है वो देश और दुनिया पर एक नया प्रभाव प्यादा करने वाला है यह सदन और इस सदन के माध्यम से मैं फिर एक बार देश के वैज्ञानिकों और उनके साथियों को कोटी कोटी बधाईया देता हूँ उनका अविनंदन करता हूँ आदेन अब्दर जी यह सदन ने भुद्काल में जम नेम की समिठ हुई थी सर्वसम्मति से प्रस्ताव पारित करके देश के इस प्रयाश को सराह दे आज जी ट्विंटी की सभलता को भी आपने सर्वसम्मति से सराहा है मैं मानता हूँ देश वाज़ों का आपने गलो बढ़ाया है मैं आपका आभाय व्यक्ता करता हूँ जी ट्विंटी की सभलता एक सो चालिस करोर देश वाज़ों की है यह भारत की सभलता है किसी व्यक्ती की सभलता नहीं है किसी दल की सफलता नहीं है भारत के फैडरल स्ट्रक्चर ने भारत की विविदिता ने साथ सानों पर दोसों से अधिक समीट और उसकी महजबानी हिंदुस्तान के अलग-अलग रंग रूप में देश की अलग-अलग सरकारों ने बड़े आन बान शान सकी और ये प्रभाव पूरे विश्व भर के मन पर पड़ा हुआ है ये हम सब के सेलिबरेट करने बाला विश्व है देश के गवरवगान को बढ़ाने वाला है और जैसा आपने उलेक किया भारत इस बात के लिए गर्व करेगा जब भारत अध्यक्ष रहा उस समय आफ्रिकन उनियन इसका सद़ से बढ़ा मैं उस इमोशनल पल को भोल नहीं सकता हुए जब आफ्रिकन उनियन की गोश्णा हुई और आफ्रिकन उनियन के प्रिस्रेंट उन्होंने एक इंटर्वे कहा कि मेरे जीवन में ऐसी पल थी शायद मैं बोलते बोलते रो पड़ू गया अब कलपरा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी अपच्छा और आशाये पूरी करने का काम भारत के भागे में आया आदेने देख जी भारत के परतिशक करने का एक सभाव कई लोगों का बना हुआ है और जब आजादी मिली तब से चल रहा है इस बार भी यही था कोई डिकलेरेशन नहीं होगा असंबव है लेकिन ये भारत की ताकत है कि बहभी हुआ और विश्वा सर्वसम्यति से एक साज्या गोश्णा पत्र लेकर के आगे का रोल मेप लेकर के हाँ से प्रारंब हुआ है और अद्यक जी आपके नेत्रुत्व में क्योंकि भारत के अद्यक्स्ता नवेंबर के आखरी दीन तक है इसलिए अभी हमारे पास जो समय है उसका उप्योग हम करने वाले है और आपकी अद्यक्स्ता में दुनिया भर के जो G20 के सदस्य है P20 पार्लेमेंट के स्पिकर्स की एक समीट जैसे आप निकोश्णा की सरकार का आपके इस प्रहासों को पूरा समर्फन रहेगा पूरा समय योग रहेगा आदेने अद्यक्स्ता जी हम सब के लिए गर्व की बात है काज भारत विश्व मित्र के रूप में अपनी जगा बना पाया है पूरा विश्व भारत में अपना मित्र खोज रहा है पूरा विश्व भारत की मित्रता को अनुभव कर रहा है और उसका मूर काराण है हमारे जो सौंसकार है बेच से विवेकानन तक जो हमने पाया है सबका साथ सबका विकास का मंत्र आज बीश्व को हमें साथ राने में जोड रहा है आदिनिय देख जी ये सदन से विदाई लेना एक बहुत भावुक पल है परिवार भी अगर पुराना घर छोड़कर के नए घर जाता है तो बहुत सारी यादें कुछ पल के लिए उसको जगजोर देती है और हम जब ये सदन को छोड़के जा रहे हैं तो हमारा मन मस्तिस्क भी उन भावनाओं से भरा हुआ है अनेक यादों से भरा हुआ है खटे मिठे अनुभव भी रहे हैं नौग जोग भी रही हैं कभी संगर्ष का माहौल की रहा है और कभी इसी सदन में उत्साव और उमंग का माहौल भी रहा है यह सारी स्पूरुतिया हमारे साथ हम सब की साजी स्पूरुतिया हैं यह हम सब की साजी विरासत है और इसलिए इसका गवरों भी हम सब का साजा है आजहाद भारत के नवनिर्मान से जुड़ी हुई अनेक घटनाएं इन 75 वर्ष में यही सदन में आतार लेती हुई हमने देखी है आज हम जब इस सदन को छोड़ करके नए सदन की और प्रस्तान करने वाले हैं तब भारत के सामान ने मानवी की भावनाओं को जहां जो आदर मिला है सम्मान मिला है उसकी अभिव्यक्ति का भी अउसर है और इसलिए आदेख जी मैं पहली बार जब संसद का सदस्य बढ़ा और पहली बार एक संसद के रूप में है इस भावन में मैंने प्रवेश किया तो सहज रूप से मैंने इस संसद भावन के दोर पक्ति पर अपना श्रीष जुखा करते हैं इस लोग तंत्र के मंदिर को सद्धा भाव से नमन करते हुए मैंने पैर रखा था वह पल मेरे लिए भावनाओं से भरी हुई थी मैं कल्पना नहीं कर सकता था लेकिन भारत के लोग तंत्र की ताकत है भारत के सामान्य मानवी की लोग तंत्र के प्रती सद्धा का प्रतिवीम है कि रेल्वे प्रेट्फॉर्म पर गुजारा करने वाला एक करीब परिवार का भच्चा पार्लामेंट पूरे क्या था मैंने कभी कल्पना तक नहीं किसे कि देश मुझे इतना सम्मान देगा इतना अशिरवात देगा इतना प्यार देगा सोचा नहीं जात देगा आदेगी हम मैंसे बहुत लोग हैं जो संसद्ध्ध्वन के अंदर जो चीजे लिखी गई उसको पढ़ते भी रहते हैं कभी कभी उसका उलेक ही करते हैं हमारे यहां संसद्ध्ध्ध्वन के प्रविश्द्ध्वार पर एक चांदों के उपनिशत क पुरा वाक्य है लोग के द्वारम करके उसका मतलब ही होता है कि जनता के लिए दरवाजे खोलिये और देखिये कि कैसे वो अपने अधिकारों को प्राप्त करती हैं हमारे तुषी मुनियों ने लिखा हुआ हमारे प्रविश्द्वार पर लिखा है हम सब और हमारे पहले जो यहां रहे हैं वो भी इस सत्यता के साक्षी है आदेन्य अद्धक जी समय रहते जैसे जैसे वक्त बदलता गया यह हमारे सदन की समरचना भी निरंतर बदलती रही है और अधीक समावेशी बनती गई है समाज के हर वर्क का पतिनिदी विवी किताओं से भरा हुआ इस सदन में नजर आता है अनेक भाशा हैं, अनेक बोरियां, अनेक पहरवेश हैं अनेक खानपान है, सदन के अदर सब कुछ है और समाज के सभी तपके के लोग, चाए वो सामाजिक रचना के हो चाए आर्थिक रचना के हो चाए गाउं या शहर के हो एक प्रकार से, पूर्ण रूप से समावेशी वातावर, सदन में पूरी ताकत के साथ जन सामन्य की इच्छा, आक्षाओं को प्रकट करता रहा है दलीथ हो, पीडीथ हो, आदिव्यसी हो, पिछडे हो महिलाए हो, हरने हरे का धीरे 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 योगदान बढ़ता चला गया है अदिने देख जी, प्रारम में महिलाओं की सदसंक्यातन थी लेकिन धीरे धीरे माताओं बहनों ने भी इस सदन की गरिमा को बढ़ाया है इस सदन, इस सदन के करीमे में बहुत बड़ा बजलाओं लाने में उनका योगदान रहा है आदे ने देख जी प्रारम से अब तक एक मोटा मोटा हिसाब लगाता था करीब करीब साड़े साथ हजार से अधीक जन प्रतिनिदी दोनों सदरों में मिला करके योगदान दे चुके हैं इतने सालों में साड़े साथ अजार से करीब के जन प्रतिनिदी इस कालखन में करीब छैसो महिला सांसदों ने भी इस सदन की गरीबा को बढ़ाया है दोनों सदरों और आदनिय अधिक जी आप जानते हैं कि सदन में आदनिय इंदरजीत गुपता जी 43 अगर मेरी गलते नहीं हो तो 43 अगर इस सदन में लंबा समय बैट करके इस सदन के साक्षी बनने का उनको सवधाजी मिला आदा और यही सदन है अदनिय अधिक जी जहाँ शक्कीकूर दहमान जी 93 की एज में भी सदन में अपना योगदान देते रहे जत्किन की उमर 93 और अदनिय अधिक जी भारत के लोकतंत्र की ताकत है कि 25 साल की उमर की चिंद्रमनी मुर्मू इस सदन की सदत से बनी थी जरब 35 साल की उमर की सदत से बनी थी अधनिय अधिक्ष्मोदे बाद, विवाद, कटाक्ष् ये सब कुछ हम सबने अनुभव किया है, हम समने इनिशेट भी किया है, कोई बाद नहीं जाए लेकिन उसके वाव दुद्धी, साइद जो परिवार भाव हम लोगों के बीच में रहा है, हमारे पहले की पीडियों में भी रहा है जो लोग प्रचार माध्यमों से हमारा यहां का रूप देखते हैं, और बाहर लेकरते ही हमारा जो अपना पन होता है, परिवार भाव होता है वो एक अलग ही उचाईपन ले जाता है, और ये भी सदन की तादक्ष एक परिवार भाव और उसके साथ साथ हम कभी करवाहट पाल करके नहीं जाते हैं, हम उसी प्यार से सदन छोड़ने के कई वर्षों के बाद में मिल जाए, तो भी उस प्यार को कभी भूलते नहीं है, उस ने भरे याद्व दीनों को भूलते नहीं है, वो मैं अनुभव करता हूँ आदरिन अद्देग जी हमारे पहले भी और वर्तमान भी हमने कई बार देखा है कि अनेक संकटों के बाउजित्ती हैं, अनेक असुविधाओं के बाउजित्ती हैं, साथ सदन में आये हैं और उन्होंने शारीरिक पिड़ा भी असाय हो तो भी सदन में एक सांसत के रुक में जन प्रतिन दिती के रुक में अपना करतर दे निभाया हैं, ऐसी अनेक घटनाएं आज हमारे सामने हैं गंभीर गंभीर बिमारियों के बाउजित्ती हैं, कोई विल्चेर में आना पड़ा हैं, किसी को डॉक्टरों को बाहर खड़े रखकर के अंदर आना पड़ा हैं, लेकिन सभी सांसतों ने, कभी ने कभी इस प्रकार से अपनी भूमी का निभाई कोरोना काल हमारे सामने उदारन है, हर परिवार में रहता था कहीं बाहर जाए तो मौत को बुलावा नब दे दे, उसके बावजुद भी, हमारे माननी असांसत, दोनों सदन में, कोरोना काल के इस संकट की घड़ी में भी सदन में आये, अपना कर्वत में निभाया है, हमने राश का काम रुकने नहीं दिया, आवशक्ता पड़ी, डिस्टन्स रखना भी था, और बार बार टेस्टिंग भी करना पड़ता था, सदन में आते थे लेकिन मास पहनना पड़ता था, बैटले की रितना भी अलग-अलग की, समय भी बदले गए, हर चीज के साथ, राश का काम रुकना नहीं चाहिए, इस भाव से सभी सदस्यों ने, इस सदन को अपने कर्टबे का महतोपुन अंग माने, समसद को चलाए रखा हो, और मैंने देखा है कि इस सदन से इतना लगाव लोगों का रहता है, कि पहले कभी हम देखते थे, कोई 30 साल पहले समसद र रहा होगा, लेकिन वो सेंटर हो तो जुरू आएगा, जोसे मंदीर जाने के आदद होती है, वैसे उनको सदन में आने के आदद है, इस जगा का लगाव बन जाता है, एक आत्मिय भाव से जुड़ाव हो जाता है, और ऐसे बहुत से पुराने लोग है, जो आते जाते में म इस सदन का, आदन ये अद्यक्ष महोद है, आजाती के बात, बहुत बड़े बदे विद्वान लोगों ने बहुत आशंकाई व्यक्त की थी, पता नहीं देश का क्या होगा, चल पाएगा कर निक चल पाएगा, एक रहेगा एक बिखर जाएगा, लोगतंतर बना रहेगा न कि पूरे विश्व को गलत सिद्ध कर दिया, और ये राश्ट पूरे सामर्त के साथ आगे बढ़ता रहा, और इस विश्वात से कि हम भरे आशंकाई होंगी, गने काले बादल होंगे, लेकिन सफलता प्राप्त करते रहेंगे, और ये हम सब लोगों ने, हमारी पुरानी प करके दिखाया है, इसका गवरवगान करने का ये अफसर है, अधनिय दर जी, इसी भवन में ने, दो साल ग्यारा महने तक, सम्विधान सभागी बैठ के भूई और उसे, देश के लिए, एक मार गर्षक, जो आज भी हमें चलाता है, हमारे सम्विधान दिया, और 26 नवर्ब को, जो सम्विधान हमें मिला, वो 26 नवर्ब को 50 को लागू हुआ है, इन 75 वर्षों में, सबसे बड़ा जो achievement है, वो ये है, कि देश के सामान्य मानवी का, इस संसत पर विश्वास बढ़ता ही गया है, और लोक कंत्र की सबसे बड़ी ताकत यही है, कि इस महान संसता के परती, इस महान इस्टिटूशन के परती, इस विवस्था के परती, उनका विश्वास अतूट रहे, विश्वास उनका बना रहे, इन 75 वर्षों में, हमारी संसत ने, जन भावनाओं की अभीवक्ति का भवन भी बना दिया, यहां जन भावनाओं की पुर्जोश अभीवक्ति, और हम देखते हैं, राजेंदर बावु से लेकर, डॉक्टर कलां, रामलाती कोवीद, और अभी द्रगोदि मुर्वु जी, इन सब के सम्मधन का लाव, हमारे सदनों को मिला है, उनका मारतरशन मिला है, आदे नेदिक जी, पंडित नहरु जी, जी, साक्त्री जी, वहाँ से लेकर के अटल जी, मनमोंसी जी तक, एक बहुत बड़ी स्रंग था, जिसने इस सदन का नेतुत तो किया है, और सदन के माद्यम से देश को दिशा दी है, देश को नए रंग रुप में ढालने के लिए, उन्होंने परिशम किया है, पुर्शार को गान करने का भी आउसरा है, आदने इस देख जी, सरदार वल्लभाय पटेग, लोहिया जी, चंदरचिकर जी, अडवाने जी, नजाने अंगिनित नाम, जिनोंने हमारे इस सदन को सम्रुद्ध करने में, चर्चाओं को सम्रुद्ध करने जी, देश के सामान यसे सामान न जेखती की आवाज को ताकत देने का काम इस सदन में किया है, विश्व के भी अनेग राष्टा देख्षों ने, हमारे इन सदनों को सम्रुद्ध करने का भी अउसरा है, और उनकी बातों में भी भारत के लोकतंत्र के प्रति, आदर का भाव व्यक्त्य हुआ है, आदरिने दक जी, उमंग उच्छा के पल के बीच भी कभी सदन के आँख से आशु भी बहे, ये सदन दर्द से भर गया, जब देश को तीन अपने प्रधान मंत्री, उनको अपने कारकालमाई खोने की नोबत आई, नहरु जी, शात्री जी नहिंदरा जी, तब ये सदन अस्रु भीनी आँखों से उन्हें बिदाई दे रहा था, आदरिय दिक जी, अनेक चुनवतों के बावजुद्धी, हर स्पीकर ने, हर सभापती ने, बहतरी इन तरीके से दोनों सदनों को सुचार रूप से चलाया है, और अपने कारकाल में, उन्होंने जो निरने किये, वो निरने मावलंकर जी से कालख से चुरू हुए हो, या सुमित्रा जी के कालखन के हो, या बिरला जी के, आज भी उन निरने को रेफरेंस पॉइंट माला जाता है, ये काम हमारे करीब 17 स्पीकर और उसमें दो हमारी महिला स्पीकर ने भी, और मावलंकर जी से लेकर के सुमित्रा ताई तक, और बिरला जी का मारत जी आज भी हमें मिल रहा है, हर एक नियब पे अपनी शाहिदी रही है, लेकिन उन्होंने सब को साथ ले करके, नियमों कानूनों के बंदन में, इस सदन को हमेशा उर्द्यवान बनाए रखा है, मैं आज उन सभी स्पीकर महुदय को भी, आज बंदन करता हूँ, अब इन दन करता हूँ, आजनिया दजी, यह सही है, कि हम जन प्रतिनी दी, अपनी अपनी भूवी का निभाते हैं, लेकिन सातत्य पुन तरीके से, हमारे बीच जो यह टोली बैठती है, उनकी भी कई पीडिया बदल गई है, कभी कागेज लेके दोड़ के आते हैं, उनका भी योगदान कम नहीं ह हमें कागेज पत्र पहुंचाने के लिए दोड़ते हैं, सदन में कोई गलत गलती न हो जाए, उसके निरने में कोई गलत न हो जाए, उसके लिए वो चोकणने रहते हैं, जो काम उनके द्वारा हुआ है, उसने भी सदन के क्वाइटी ऑफ गवरननस में तेजी लाने में ब और इनके पूर्वे में जो रहें उनका भी रदय से अभिलंदर करता हूँ, इतना ही नहीं, सदन मुटलब ये खंड ही नहीं है, इस पूरे परिशन अनेक लोगों ने, किसे ने हमें चाई पिलाई होगी, किसे ने पानी पिलाया होगा, किसे ने रात रात चली हुई सदन को, किसे को भूखा पे रहने नहीं दिया होगा, कई प्रकार की सिवाएं की होगी, किसे ने माली ने इसके बहार के इंवर्मेंट को समाला होगा, किसे ने इसकी सफाय की होगी, नजाने कितने ही अंगिनित लोग होंगे, जिनों ने हम सब अच्छे ढंग से काम कर सके, और यहां जो काम हो, वो काम देश को आगे बढ़ाने के लिए अधिक से अधिक, तेजी से हो, उसके लिए जो माहूल बनाना, व्यबस्ता बनाना, उसके लिए जिस जिस ने योगदान दिया है, मेरी तरफ से भी, और इस सदन की तरफ से भी, मैं उनका विश्यस दूशे न अजन्य देजी लोग तंद्र का इस अदन आतं के हमला हुआ पूरे विश्व में यह आतं के हमला इस इमारत पर नहीं था यह मज़रफ डेमोक्रेसी एक प्रकार से हमारी जिवात्मा पर यह हमला था यह देश उस घटना को कभी भूल नहीं सकता है लेकिन आतं के उसे लड़ते लड़ते सदन को बचाने के लिए और हर सदस्च को बचाने के लिए जिन्होंने अपने सीने पर गोलिया जेरी आज मैं उनको भी निमन करता हूँ हमारे बीच नहीं है लेकिनोंने बहुत बड़ी रक्षा की है ख़़णियत जी जब आज हम इस सदन को छोड़ रहे हैं तब मैं उन पत्रकान मित्रों को भी याद करना चाहता हूँ जिन्होंने जीवन में कुछ लोग तो ऐसे हैं जिन्होंने पूरा जीवन अपने कारकाल में संसत्य काम को ही उन्होंने रिपोर्ट किया है एक प्रकार चे वो जीवन तो शाक्षी रहे हैं उन्होंने यहां की पल-पल की जानकारी देश तक पहुंचाई और तब तो यह सारा टेक्नोलोजी अवेलेबल नहीं थी तब वो ही लोग थे जो यहां की बात पहुंचाते थे और उनका सामर्थ अधा को अंदर की भी पहुंचाते थे और अंदर के अंदर की भी पहुंचात और मैंने देखा कि ऐसे पत्रकारता जिन्हों ने संसत को कवर किया शायद उनके नाम जाने नहीं जाते होंगे लेकिन उनके काम को कोई भूल नहीं सकता है और खबरों को यह नहीं भारत की इस विकास यात्रा को संसत भवन से समझने के लिए उन्होंने अपनी शक्ति खपा देती है आज भी पुराने जो पत्रकार मित्र मिल जाते हैं और जिन्होंने कभी संसत को कवर किया हो तो ऐसी अन्नून चीजे बताते हैं जो उन्होंने अपने आखों से देखी होती है, कान से सुनी होती है, जो अचरच करने वाली होती है, और एक प्रकार से, जेसी ताकत यहां की दिवारों की रही है, वैसा ही दरपन उनकी कलम में रहा है, और उस कलम में देश के अंतर, संसत के प्रति, संसत सदस्चों के प्रति एक अहो भाव का भाव जगाय है मैं आज कई पत्रकार बंदों के ये रहे नहीं होगी लेकिन मेरे लिए जैसा ये सदन छोड़ना भावपन है मैं पक्का मानता हूं इन पत्रकार बंदों के लिए भी ये सदन छोड़ना उतना ही भावपन होगा क्योंकि इनका लगाव हमसे भी ज़्यादा रहा है कुछ तो पत्रकार ऐसे होंगे जो हम लोगों के ट्रम से भी ज़्यादा है उन्होंने काव किया होगा आज उनके उस महत्पुण लोक तंतर की ताकत बनने के लिए योगदान देने के भी याद करने का उसा है आदेनियत देख जी जब हम सधन के अंदर आते हैं हमारे यहां नाद ब्रह्म की कल्पना है हमारे सात्र में माना गया है किसी एक स्थान पर अनेक बार एकी लए में उच्चानन होता है तो वो तपोस्थली बन जाता है उसके एक पॉजिटिव वाइब होते हैं नाद की एक ताकत होती है जो स्थान को सिद्धी स्थान में परिवर्तित कर देती है दमान तव यह सदन भी उस साथ साड़े साथ हजार जन्पतिनीदियों के द्वारा बार बार जो सब्द गुंगे है जो बाणी यहां गुंगी ह है उसने इस सदन में हम बैठकर आगे चर्चा करे या ना करे लेकिन इसकी गुंज इसे तिर्टक शेत्र बना देती है कि एक जागरत जगह बन जाती है और लोग तंत्र की स्प्रति सद्धा रखने वाला ग्रेक्ति आज प्रतास साल के बाद भी जब यहां देखने के लिए भी आएगा तो उसे उस गुंज की अनुभूती होगी कि कभी भारत की आत्मा की आवाज यहां पर गुंजती थी और इसलिए देश महदे यह वो सदन है जहां कभी भगत सी बटकेश्वर दत्त और अपनी बीरता सामर्त से अंग्रेज सल्टनत को जगा दिया था बम का थमाटा कर गया वो बम की गुंज भी जो देश का भला चाहते हैं उनको कभी सोने नहीं देती आदनिय देख जी यह वो सदन है जहां पंडी जी को इसलिए भी याद किये लानेक बातों के लिए याद के लेगा लेकिन हम जुरू याद करेंगे इसी सदन में पंडीत नहरू का at the stroke of midnight की गुंज हम सब को प्रेरीद करती रहेगी और इसी सदन में अटल जी ने कहा था शब्द आज भी गुंज रहे इस सदन में सरकारे आएगी जाएगी पार्टिया बनेगी बिगडेगी लेकिन ये देश रहना चाहिए आज देनियत देख जी पंडीत नहरू की जो प्रारंबी की मंत्री परिशक थी बाबा साब आमवेड कर जी एक मंत्री के रुप में दुनिया की बेस्ट प्रक्टिसिज भारत में लाने पर बहुत जोर दिया करते थे फैक्टरी कानून में अंत्राष्टिय सुजाओं को सामिल करने पर बाबा साब सरभातिक आगरे ही रहे थे और उसका परिणावाद देश को लाब मिल रहा है बाबा साब करने देश को नहरूजी की सरकार में बोटर पॉलिसी दी थी और उस बोटर पॉलिसी बनाने में बाबा साब ज्ञाय के लिए भारत का उद्योगी करण होना बहुत जरूरी है क्योंकि देश के दलीत पिछणों के पाँ जमीन ही नहीं है तो क्या करेगा अध्योगी करण होना चाहिए और बादा साहब इस बात को मान करके डॉक्टर शावर साहब मुखर जी जो पंडित नहरू के मंत्र मंत्री थे उन्होंने इस देश में और पहले वानीचे मंत्री के रूप में और उद्योग मंत्री के रूप में उन्होंने इंडुस्ट्री पॉलिसी देश बलाई थी आज भी कितनी ही इंडुस्ट्री पॉलिसी बने लेकिन उसकी आत्मा वही होती है जो पहली सरकार के थी और उनका भी बहुत प्राहेम योगदान रहा था। आगर योदिक जी लाल बादुर शास्त्री जी ने पैंसर के युद्ध में हमारे देश के जवानों में का होसला बुलंद करना उनके सामर्थ के लिए को पूरी तरह राष्ट्रेट में जोग देजे की प्रेणा इसी सदन से दी थी लाल बादुर शास्त्री का और यहीं पर उन्होंने ग्रिन रिवालुशन के लिए एक मजबूत नीव लाल बादुर शास्त्री जेनर की थी। अधर नेतिक जी बंगलादेश की मुक्ति का अंदोरन और उसका समर्थन भी इसी सदन ने इंदरा गांदी के नेत्र पविल किया था। इसी सदन ने इमर्जंसी में लोगतंतर पर होता हुआ हमला भी देखा था। और इसी सदन ने भारत के लोगों की ताकत को एसास कराते हुए मजबूत लोगतंतर की वापसी भी इसी सदन ने देखी थी। वो राश्य संक्य पर भी देखा था। ये सामर् ये सदन इस बात का हमेशा रणी रहे था, क्योंकि इसी सदन में हमारे पूर्वप्रधान मंत्री चांद सिंग्जी ने ग्रामिन मंत्राले का गठन किया था, इसी सदन में मत्रान की उमर 21 से 18 करने का निरने हुआ था और देश की युआ पीड़ी को इसका योगदान देने के लिए प्रेरित किया गया है, उत्साइद किया गया था, हमारे देश ने गड़्वंदनों की सरकारे देखी, पीपी सिंग्जी और चंद से के जिए और बात में एक सिलसिला चला, लंबे अर्से से दिशा में देश जा रहा था, आर्थिक नीतियों के बोच तरे देश दबा हुआ था, लेकिन नर्सिमाराव की सरकार थी, जिन्हों ने हिम्मत के साथ पुरानी आर्थिक नीतियों को छोड़ करके नई राह पकड़ने का फैस्टा किया था, जिसके आज देश को परणाम बिलते हुआ अटल वेहरी वाजपई जी का सरकार भी हमने इसी सदन ने देखी सरवशिक्षा भियां, देश में आज वो महत प्रपून बन गया है, आदिवासी कारले मंत्रा ने अटल जी ने बनाया है, नौर्थ इसका मंत्रा ने अटल जी ने बनाया, नुक्लियर टेस भारत के सामर्त का परिच्चायक बन गया है, और इसी सदन में, इसी सदन में, मनमोन जी की सरकार, केश फॉर बोट को भी, उस क को भी सदन ने देखा है आदे नियर देख जी सब का साथ सब का विकास का मंत्र अनेक अहत्यासिक दिर्णएं दसकों से लंबित विशय उनका स्थाई समाधान भी इसी सदन में हो रहा है आर्टिकल 370 यह सदन हमेशा हमेशा गर्व के साथ कहेगा इस सदन के साथ का विकास वन नेशन वन टैक्स वन नेशन वन टैक्स जी एस्ट का निर्ड़े भी इसी सदन ने किया वन रैंग वन पैंशन ओर ओर ओपी यह भी इसी सदन ने देखा गरीबों के लिए दस प्रतिशन आरक्षान कोई विवाद के बिना पहली बार इसमें करने पर सब्सक्राइब आदरिया अद्यक जी भारत के लोक तंत्र में तमाग बुतार चड़ाओ हमने देखे हैं और यह सदन लोक तंत्र की ताकत है लोक तंत्र की ताकत की साक्षी है जन विश्वास का इकेंदर बिन्दु रहा है इस सदन की विश्वता देखिए और दुनिया के लोगों का आज भी अचलिल होता है यह सदन है जिसमें कभी चार सांसद वाली पार्टी सत्ता में होती थी और सोब सदस वाली पार्टी विपक्ष में बैठती थी यह भी सामर्थ इस सदन के लोक तंत्र की ताकत का परिच्चे कराता है और यही सदन है जिसमें एक वोट से एक वोट से अटल जी की सरकार गई थी और लोक तंत्र की गरीमा को बढ़ाया था यह भी इसी सदन में होता है आज अनेक छोटी-छोटी रिजनल पार्टीओं का प्रतनिदीत हुआ हमारी देश की विवित्ता को हमारे देश की एस्पिरेशन का एक प्रकार के वो आकर्षक केंदर बिंदु बना है आज अधनिया देख जी इस देश में दो प्रधान मंत्री ऐसे रहे मुराग जी भाई भी पी सी एक प्रगार से कॉंग्रेस में जीवन खपाया था लेकिन एंटी-कॉंग्रेस गवर्ण का नेतुत्व कर रहे थे यह भी इसकी विशेस्ता थी और ह नर्थिमाराव जी वो तो बिस्ट्रा गोल करकर गर जाने की तैयरी कर रहे थे निमृति की गोश्णा कर चुके थे लेकिन यह लोग पंत्र की ताकत देगें इस्तधन की ताकत देगें को प्रधान मंत्री की रूब में पांट साल हमारी शेवा कर दो अधनियों जी जी सबकी सहमति से कठीन से कठीन कारिय होते हुए हमने देखे हैं दो हजार की साल थी अटल जी की सरकार थी इसी सबन में तीन राज्यों का गठन सर्वस्विक्रुति से के रहा और बड़े उमंग उत्सां से किया जब छत्यूद की रचना हुए तो उत्सव छत्यूद ने भी मनाया उत्सव मद्रदेश ने भी बनाया जब उत्राखन की रचना हुई तो उत्सव उत्राखन ने भी मनाया उत्सव उत्तरप्रदेश ने भी बनाया जब जारखन की रचना हुई तो उत्सव जारखन ने भी मनाया उत्सव विहादे भी बताया ये हमारे सदन क्या सामर्त है सब सहमतिका वाताओं बना करके लेकिन कुछ कड़वी यादे वो भी है कि तेलंग अना के हक को दबोचने के लिए भारी प्रयाश हुए खुण की नदिया भी वही और बनने के बार ना तेलंग अना उत्सव मना पाया ना आंद्र उत्सव मना प पार हम तेलंगना का निर्वान करते तो एक नई उचाई परा तेलंगना पहुच चुका होता है आधनियत देख जी सम्विदान सभाने अधनियत देख जी इस सदन की परंपरा रही है सम्विदान सभाने उच समय अपना दैनिक भत्ता पैतालीस रुपिये से कम करके चालीस कर दिया था उनको लगा हमें इसको कम करना चाहिए आधनियत देख जी यही सदन है केंटिन में मिलने वाली सब्सीड़ी जो बहुत कम पैसे में खाना मिलता था इसी सदस्यों ने उस सब्सीड़ी को भी खतम कर दिया और पूरा पैसा देकर केंटिन में खाता आधनियत जी कोरोना काल में जब जरूर पड़ी तो यही सांसत जोनों ने MP लेड़क फंड को छोड़ दिया और देश को इस संकट की घड़ी में मदद करने के लिए आगे आए इतना ही नहीं कोरोना काल में कोरोना काल में इसी सदन के सांसतों ने अपने तनखा में 30 प्रतिशत 30 प्रतिशत कटोती की और उन्होंने देश के सामने आये हुए संकट में अपनी बहुत बड़ी जिम्मेवारी निभाई आदनिय जैजी हम गर्व से कह सकते हैं ये सदन में बैठे हुए लोग भी कह सकते हैं, हमारे पुर्वजो सदन में बैठे हैं वो भी कह सकते हैं, कि हमी लोग हैं, जिन्होंने हम पर discipline लाने के लिए, हमारे यहां जनप्रतिनीतितर कानून में, समय समर्पर कठोर्टा बरती, नियम हमने ही लाँ दे, है यही मानने साउसदों ने दिया है और हमारी पुरानी पिड़ी के साउसदों ने दिया है और मैं मानता हूँ कि कभी कभी उन चीज़ों को भी याद करना चाहिए आदेंडिया देड़ जी हम जो बरतमान साउसद है उनके लिए तो इबिशे सवभाग्य का अउसर है सवभाग्य का अउसर इसलिए है कि हमें इत्यास और भविश्य दोनों की कड़ी बनने का अउसर दिना है कल और आज से जुनने का हमें अउसर मिल रहा है और आने वाली कल नेर्बान करने का एक नया विश्वाद नया उमंग नये उसागेदार हम यहां से विदाय लिने वाले हैं आज का दिवस सिर्फ और सिर्फ इस सदन के सभी साड़े साथ हजार जन प्रतिनी दिराइच चुके हैं उनके दवरोगान का पौना है इन दिवारों से हमने जो प्रेणा पाई है जो नया विश्वाद पाया है उसको लेकर जाने का है बहुत ची बात ऐसी थी जो सदन में हर किसी की तालिकी हगदार थी लेकिन शायद राजनिती उसमें भी आड़े आ रहे हैं नहरुजी के योगदान का गवरोगान अगरी सदन में होता है कौन सबसे हो गए जिसको तालिक विजादे का मन न कर लेकिन उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी उसके बावजूद भी देश के लोक तंतर के लिए बहुत जरूरी है हम सबने अपने आँ सोच ले आदर नियोद देख जी मुझे पुरा विश्वास है कि आग के मारदर्शन में और इस अनुभवी मान्य संसदों के सामर्थ सर हम नई संसद में जब जाएंगे तो नई विश्वास के साथ जाएंगे मैं फिर एक बार आज पुरा दिवस आपने इन पुरानी स्फूर्थियों को ताजा करने के लिए दिया एक अच्छे वातावर्ण में सब को याद करने का मोका दिया इसके लिए मैं आप सब का आपका रुदे साभार वेक्तर करता हूं और मैं सभी सदस्वों से आगरे करूंगा कि अपने जीवन के ऐसे मधूर यादों को यहां हम जुरूर वेक्तर करें ताकि देश तक पहुँचें कि सचमुच में यह हमारा सदन यह हमारे जनप्रतियों की गतिवीदी सच्चे अर्थ में देश को समर्किद है इसका भाव लोगों के तक पहुँचें इसी का पेक्षा के जात मैं फिर एक बात इस धरती को प्रणाम करता है भारत के मद्दिरों से बनी हुई हर एक दिवार के हर एक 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 इटे को प्रणाम करता है और पिछले 45 साल में भारत के लोकतंत्र को नया सामर्क तरक्ति देने वाले हर गुण्ज को उस नाद ब्रह्म को नमन करते हुए मेरी बानी को विरांत कर देता हूं बहुत बहुत धन्यवाद मानने सदशगन मानने प्रधानमंती जी ने इस सदन सदन की सीख अनभव यहां की पेड़ना यहां की गूँज के बारे में व्यक्त किया है मैं यह अपिख्षा करूँँगा कि आज का दिन इसी तरीके से सकारात्मक वातारण में हम चर्चा करें सकारात्मक विशे रखें और जो कुछ भी यहां से सीखा है हमारे पुरूज ने जो कुछ भी इस देश को लोगतन को दिया है उसके बारे में सकारत में विचार रखें आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद अधीर अंजन चोद्री जी रान्मंत्री को रहना चाहिए रान्मंत्री को उपस्ते रहना चाहिए तो हमारी बात्रों सुन ले क्या मारी यादा रहे I'm just coming I'm just coming Sir हमारे ये चिंतने या रही है आपके नहीं बहुत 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 बार्शन के रान्मंत्री को बढ़िका के अभात्री कίν एि बहुत रान्मंत्री प्लेस्त बढ़िए उनन्मंत्री Devju कर दो कर दो